वहाँ पर SRK की उस फिल्म में दोस्तों 1000 करोड़ का कलेक्शन करके दिया था। बट दोस्तों SRK कुछ समय बाद फिर वापस बॉक्स ऑफिस पर लौट के आ गए और भाई इस बार धमाल मचा के रख दिया। चारों तरफ दोस्तों तूफान तूफान ला के रख दिया है, बॉक्स ऑफिस को दोकर हिला के रख दिया, बॉक्स ऑफिस के चीथड़े पाड़ के रख दिया। जी हाँ दोस्तों, अब मैं बात करने आऊँ Jawan फिल्म। जी हाँ दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि सेवन सितंबर को Jawan रिलीज हो चुकी है और रिलीज होने के बाद में दोस्तों इस फिल्म ने जो बॉक्स ऑफिस के ऊपर भौचाल ला के रख दिया है। दोस्तों सभी लोग थिएटर के अंदर जा रहे हैं, थिएटर के अंदर दोस्तों लंबी लंबी लाइन लग रही है, लोगों को टिकट नहीं मिल रहा है। इतना भयंकर इस फिल्म का दोस्तों क्रेज है और दोस्तों क्रेज बनना ही था, क्योंकि मैं आपको पहले ही कह चुका था कि छः महीने से लगातार लोग मांग कर रहे थे कि Jawan कब आएगी, Jawan कब आएगी। और दोस्तों जैसे ही Jawan आई लोगों ने दोस्तों हाथों हाथ ले लिया। ऊपर से दोस्तों इस फिल्म की जो स्टोरी है वो यूनिक है, एक्शन ज़बरदस्त है दोस्तों, यानी कि एक ऑडियंस को जैसी मूवी चाहिए दोस्तों ये वैसी ही फिल्म है। इतना सब कुछ होने के बाद दोस्तों ऑडियंस कहाँ पीछे रहने वाली थी दोस्तों, ऑडियंस ने भी इस फिल्म को दोस्तों सराखों पे बैठाया और लोग इस फिल्म को देखने के लिए दोस्तों थिएटर में जा रहे हैं, बाहर लंबी लंबी लाइन है दोस्तों, लोगों को टिकट नहीं मिल रही है। ऐसा कुछ दोस्तों इस फिल्म का बज है दोस्तों। इसी बज के फलस्वरूप दोस्तों इस फिल्म ने SRK ने अपनी पिछली फिल्म दोस्तों Pathan के रिकॉर्ड को तोड़ दिया, जो कि हिंदी वर्जन में दोस्तों पचपन करोड़ का कलेक्शन किया था। बट दोस्तों SRK की फिल्म ने फर्स्ट डे हिंदी वर्जन के अंदर पैंसठ करोड़ का कलेक्शन कर कर दोस्तों SRK ने अपनी ही फिल्म का दोस्तों रिकॉर्ड तोड़ दिया। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म की हम बात करें, तमाम रिकॉर्ड को जोड़े, जहां पर ओवरसीज़ को भी जोड़ते हैं, तमिल तेलुगु को जोड़ते हैं और हिंदी वर्जन को जोड़ते हैं, तो दोस्तों फर्स्ट डे इस फिल्म ने एक सौ उनतीस करोड़ का दोस्तों कलेक्शन करके दिखाया। दोस्तों सेकंड डे की अगर हम बात करें तो भाई सेकंड डे थोड़ा सा गिरावट देखने को मिली, पर इतनी ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिली। दोस्तों अगर दूसरे दिन बात करें तो यहाँ भी SRK की फिल्म ने हिंदी वर्जन से दोस्तों छियालीस करोड़, जी हाँ दोस्तों छियालीस करोड़ हिंदी वर्जन से कमाए। तेल, तमिल तेलुगु को और जोड़ दें तो दोस्तों ये कलेक्शन बन जाता है तिरपन करोड़। तो अब दोस्तों सेकंड दिन भी इसने इसने Shahrukh Khan साहब ने हाफ सेंचुरी मार दी। भाई Shahrukh Khan को तो दोस्तों इंडियन क्रिकेट टीम में होना चाहिए, फिल्म में नहीं होना चाहिए। भाई वहाँ भी ये बंदा सिर्फ सेंचुरी और हाफ सेंचुरी से नीचे दोस्तों बात ही नहीं करता यार, कमाल है Shahrukh Khan साहब, उससे नीचे आप बात तो कर लिया करो। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इसने सेकंड डे का अगर टोटल कलेक्शन जोड़े तो दोस्तों फर्स्ट डे एक सौ तीस करोड़, दूसरे दिन दोस्तों एक सौ दस करोड़, अगर दोनों को जोड़ते हैं जोड़ते हैं दोस्तों तो टोटल कलेक्शन बनता है दो सौ चालीस करोड़। तो भाई इस फिल्म ने दोस्तों दो दिन के अंदर दो सौ चालीस करोड़ का कलेक्शन कर कर रख दिया है। भाई दोस्तों इतनी स्पीड से चल रहा है, मुझे लगता है कि इसके सामने अब कोई रिकॉर्ड बचने वाला नहीं है। और दोस्तों असली सुनामी कब आएगी दोस्तों, आप जानिए असली सुनामी तो आने वाली है सैटरडे और दोस्तों संडे को। दोस्तों ये दो दिन इतने भयंकर होने वाले हैं कि आप समझ सकते हैं कि जितने फिल्म ने अब दो सौ चालीस का कलेक्शन किया है, मुझे लगता है कि ये कलेक्शन इससे डबल भी कर सकती है, क्योंकि असली सुनामी तो दोस्तों सैटरडे और संडे को आती है। तो दोस्तों आप तैयार रहिए इस सुनामी के लिए। और दोस्तों ये फिल्म मुझे लगता है कि एक हज़ार करोड़ का कलेक्शन करने का पोटेंशियल रखती है। दोस्तों जो भी इस मूवी को देख रहा है बहुत पॉजिटिव रिव्यू देख रहा है, हर तरफ इस मूवी को लेकर पॉजिटिविटी है। और जिसने दोस्तों एक बार फिल्म देख ली वो भाई दोबारा देखने जा रहा है। तो मुझे लगता है कि भाई ये बंदा बॉलीवुड को बचाने नहीं, बॉलीवुड का जो मान सम्मान रिस्पेक्ट है दोस्तों उसको वापस वापस करने के लिए। तीन साल पहले लोग ये कहते हैं बॉलीवुड खत्म हो गया, बट दोस्तों गलत थे, जब तक बादशाह कुर्सी पर बैठा है दोस्तों कोई बॉलीवुड की तरफ उंगली भी नहीं कर सकता दोस्तों। ये इस बंदे की क्रेडिटेबिलिटी है दोस्तों, इसीलिए कहते हैं कि he is the last Bollywood superstar दोस्तों, इसमें बिल्कुल गलत नहीं कहते हैं दोस्तों। इसके बाद पहले Jawan, उस पहले Pathan, फिर Jawan और इसके बाद डंकी। भाई ये बंदा चार साल के ब्रेक के बाद पूरी तैयारी करके आया दोस्तों, अब ये किसी को छोड़ेगा नहीं दोस्तों। ये एक इतना बड़ा सुपरस्टार है दोस्तों, मैं इसे कहता हूँ कि इससे बड़ा सुपरस्टार कोई दोस्तों हो ही नहीं सकता।